तो अब हम बात करते हैं राइनोस्क्लेरोमा के बारे में। पहली बात तो ये कि इसे कोज कौन कराता है, तो क्लेबसिएला राइनोस्क्लेरोमाटिडिस ये होता है बैक्टीरिया का नाम। इसकी तीन स्टेजेस होती हैं, पहली स्टेज होती है, दूसरी स्टेज होती है और तीसरी स्टेज होती है। तीनों स्टेजेस का अपना अपना नाम होता है। सबसे पहली बात करते हैं स्टेज वन की, जिसे हम एट्रोफिक स्टेज भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, it is similar to atrophic rhinitis, एक डिजीज़ होती है जिसके बारे में हमने पढ़ रखा है। स्टेज टू जो होती है वो होती है ग्रेनुलोमेटस स्टेज। इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, वुडी नोज देखने को मिलती है इसके अंदर, ठीक है। और स्टेज थ्री होती है सिकाट्रिशियल स्टेज। इसके अंदर फाइब्रोसिस होती है that lead to stenosis of pharynx and larynx. इसका मैनेजमेंट क्या होता है, तो उसके लिए याद रखना है हमको आर टी एस चौराहा। ये आर होता है रिफेम्पिसिन, टी होता है टेट्रासाइक्लिन, एस होता है स्ट्रेप्टोमाइसिन और सी से होता है क्या, क्या होता है, क्लोरमफेनिकोल में बी। मोस्ट इम्पोर्टेंटली हमें याद रखना है स्ट्रेप्टोमाइसिन और tetracycline is the treatment of rhinoscleroma.